हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से आप अपने वीडियो में मोबाइल का फ्रेम लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको काइन मास्टर इंस्टॉल करना होगा। तो सबसे पहले आप देख रहे हो मैंने काइन मास्टर इंस्टॉल किया है और यहाँ पे आपको इस तरह का कुछ इंटरफेस दिखेगा। जैसे ही आप काइन मास्टर को ओपन करोगे तो आपको इस प्लस के साइन पर क्लिक करना है। प्लस के साइन पर क्लिक करने के बाद आपको सिक्सटीन इंटू नाइन का रेशियो को सिलेक्ट करना है, जो कि यूट्यूब के लिए होता है। तो इस रेशियो को सिलेक्ट करने के बाद इस तरह का कुछ इंटरफेस आपके सामने दिखेगा। उसके बाद आपको इस मीडिया पर क्लिक करना है। मीडिया पर क्लिक करने के बाद आपको इस बैकग्राउंड पे क्लिक करना होगा ताकि आप इसके लिए बैकग्राउंड ले सको। अगर आपने डाउनलोड किया है बैकग्राउंड तो आप डाउनलोड पे क्लिक करके आप ले सकते हो। तो आइए, मैंने डाउनलोड किया तो मैं डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ। यहाँ से आप जो भी फाइल सिलेक्ट करना चाहते हो उस फाइल को सिलेक्ट कर लो। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद उस फाइल पर टच करके आप उसको लार्ज कर सकते हो, जितना ही लार्ज आपकी वीडियो की साइज़ है। तो फ्रेंड्स, इसको लार्ज करने के बाद आपको ये कैंची के साइड में जो निशान दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपको इक्वल टू पे क्लिक कर लेना है ताकि आपके वीडियो के पूरे लेंथ पे ये जो बैकग्राउंड है वो फिट हो जाए। उसके बाद आपको इस टिक के निशान पे क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपको लेयर पर क्लिक कर लेना है। लेयर पर क्लिक करने के बाद आपको मीडिया पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो मैंने यहाँ पे वीडियो इंपोर्ट करके लेकर आ गया। उसके बाद आपको इस वीडियो को अगर एडजस्ट करना है तो आप इस वीडियो को एडजस्ट कर सकते हो। इसको स्मॉल करना चाहते हो तो स्मॉल कर सकते हो, अगर लार्ज करना चाहते हो तो आप इसको लार्ज कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपको इसको ओके कर देना है। फिर से आपको लेयर पर क्लिक करना है और लेयर पर क्लिक करने के बाद एक बार फिर से आपको मीडिया पर क्लिक करना है और इस बार आपको मोबाइल का जो फ्रेम आपने डाउनलोड किया उस मोबाइल के फ्रेम को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो आप देख रहे हो आपके सामने यहाँ पर मोबाइल का फ्रेम आ गया। अब आप इसको एडजस्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जितनी लार्ज आपके मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, आप देख रहे हो यहाँ पे आपको थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। आप यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पर थ्री डॉट दिख रहा होगा, इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको send to back, send to front ये भी कर सकते हो। तो मैंने इसको सेंड टू फ्रंट पे ला दिया। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपको ओके कर देना है। यहाँ से ओके करने के बाद आप इसको प्ले करके भी देख सकते हो। फ्रेंड्स, ये जो मोबाइल का फ्रेम है आपको इसको भी इनलार्ज कर लेना है। जितना लार्ज आपकी वीडियो का लेंथ है तो आप इसको भी ऐसे ड्रैग कर कर आप वीडियो के लेंथ के बराबर इसको कर लोगे ताकि वीडियो पे ये पूरी तरह से दिखे। ठीक है फ्रेंड्स, फिर आपको यहाँ पे जो टिक का निशान ऊपर में दिख रहा है उस पर टिक के निशान पर क्लिक कर देना है। अब आप वीडियो प्ले करके देखोगे तो आप पूरे वीडियो पे आपका मोबाइल का जो फ्रेम है वो लग चुका है। इसको आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो कि आप इसको कितना लार्ज या कितना स्मॉल आप रखना चाहते हो अपने मोबाइल के साइज़ को। उसके बाद आपको क्या करना है कि लास्ट में आपको जाना है।
जहाँ पे आपका वीडियो का एंड हो रहा है, ठीक है, उतना ही आपको बैकग्राउंड को भी सिलेक्ट करना है। उसके बाद एक बार आपको बैकग्राउंड पे टैप करना है और इसके बाद इस सीजर के निशान पे टच करना है और यहाँ पे दिखेगा आपको trim to right, trim to left. आपको ट्रिम टू लेफ्ट या ट्रिम टू राइट जो भी करना है आपको यहाँ से कट कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। और इस तरह से आप फिर ओके कर देना ताकि आपका ये जो है ये पूरे वीडियो पे आपका जो बैकग्राउंड है वो बैकग्राउंड आ सके, मोबाइल का फ्रेम आ सके। उसके बाद आपको इस शेयर के निशान पे क्लिक करना है, ये एक्सपोर्ट के लिए होता है। अब आपको यहाँ दिख जाएगा एक्सपोर्ट, तो आपको एक्सपोर्ट कर लेना है। और यहाँ आप देख रहे हो एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया है। और इस तरह से आप अपने मोबाइल के जो स्क्रीन का रिकॉर्डिंग है उस पर आप फ्रेम लगा सकते हो, मोबाइल का फ्रेम। आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहेगी। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you.